Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ apron drafting. हम apron की ड्राफ्टिंग प्लस यहाँ पर थ्योरी सीखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए सबसे पहले यहाँ हम मेज़रमेंट देख लेते हैं। यहाँ हमारा चेस्ट, जो हमारा Apron होता है उसके अंदर हम शोल्डर का निशान नहीं लगता है, हम यहाँ डायरेक्ट चेस्ट का निशान लगाते हैं। तो apron देखिए यहाँ पर हम नौ इंच का निशान लगाएंगे। इस तरह से हम ये जो हमारा निशान है ये हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हम नौ इंच का निशान लगाएंगे। आर्म होल, आर्म होल हम apron में नौ या दस इंच पे निशान लगाएंगे। आर्म होल जो हमारे होते हैं या apron में बड़े रखेंगे तो हम यहाँ पर दस इंच या नौ इंच पर आर्म होल का निशान लगाएंगे। अगर आपका साइज़ बड़ा है तो आप दस इंच पर निशान लगाइए, नहीं तो हम यहाँ पर नौ इंच पर आर्म होल का निशान लगाएंगे। इसके बाद हमारी apron की लंबाई, apron की लंबाई हम नॉर्मल थर्टी इंच आती है। इसे अगर आप बड़ा चाहें तो इसे बड़ा भी रख सकते हैं। इसके बाद हमारे आ जाती है apron की बॉटम की चौड़ाई। तो हम यहाँ पर apron की बॉटम की चौड़ाई ट्वेंटी सिक्स इंच रखेंगे, छब्बीस इंच हम बॉटम की चौड़ाई रखेंगे। इसमें हम यहाँ पर दो पॉकेट लगा रहे हैं। आप चाहें तो इसे प्लेन भी बना सकते हैं, पर यहाँ पर हम पॉकेट लगाना अगर आप चाहें तो यहाँ इसमें हम दो पॉकेट लगाएंगे। तो इसकी लंबाई हम जो पॉकेट की लंबाई रहेगी वो आठ इंच रहेगी और चौड़ाई हम पॉकेट की रखेंगे पाँच इंच। इसे आप नोट कर लीजिए। देखिए यहाँ इसे भी लिख लीजिए। इसके लिए जो हम apron बनाएंगे उसके लिए हम कपड़े को दो भाग में फोल्ड करेंगे। हम जब भी किसी कपड़े की कटिंग करते हैं तो हम उसे चार भाग में फोल्ड करते हैं, लेकिन ये हम apron जो हमारा होता है जो हम फ्रंट भाग का ही भाग बनाते हैं, इसमें बैक हम नहीं बनाते हैं। तो इसीलिए हम यहाँ पर दो भाग में फोल्ड करेंगे कपड़े को। अब हमारा यहाँ आ जाता है apron की ड्राफ्टिंग। हम apron की ड्राफ्टिंग देखिए, यहाँ पर हम सबसे पहले हमारे जो भी apron की लंबाई है उसकी लंबाई पर निशान लगा देंगे। बाद हमारा नेक्स्ट जो है बंद भाग की साइड से हम ये चेस्ट वाला निशान लगाएंगे, तो नौ इंच का ये निशान लगा देंगे। इसके बाद हम आ जाते हैं आर्म होल पर। आर्म होल यहाँ हमें बड़ा लेना है तो हमने नाइन इंच पर यहाँ पर निशान लगाया है। अगर आपका साइज डबल एक्सेल या बड़ा हो तो आप यहाँ पर दस इंच के चेस्ट का आर्म होल का निशान लगाइए। इसके बाद हम यहाँ पर आर्म होल की गोलाई दे देंगे। हमें डेढ़ इंच की यहाँ पर ये वाली जो गोलाई है डेढ़ इंच की गोलाई देनी है, आर्म होल की गोलाई देनी है। इसके बाद हम आर्म होल की गोलाई देने के बाद हम यहाँ चौड़ाई पर निशान लगाएंगे। हमें apron की चौड़ाई कितनी रखनी है वो हम यहाँ पर आर्म होल के बाद हम apron की चौड़ाई पर निशान लगाएंगे। जैसे इस आर्म होल में हमने जो हमारी चौड़ाई है ये ऊपर की चौड़ाई और बॉटम की चौड़ाई एक ही रखी, तो हम यहाँ ट्वेंटी सिक्स इंच पर निशान लगाएंगे। हमारा ये apron यहाँ पर सीधा रहेगा। अगर आप चाहें तो यहाँ जो बॉटम की चौड़ाई है जो इसे आप कम भी कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर इसे सीधा रखा है।
और इसकी चौड़ाई जो है हमने 26 इंच रखी है। इसके बाद हमने यहाँ पर दो पॉकेट लगाए हैं। तो जो पॉकेट लगाए हैं हमने यहाँ सेंटर में हम इस तरह से दो पॉकेट लगाएंगे। तो इसकी पॉकेट की लंबाई जो हमारी है आठ इंच है और चौड़ाई हमारी है पाँच इंच। दोनों पॉकेट हम एक जैसे लगाएंगे। पॉकेट लगाने के बाद देखिए यहाँ हमें हम Apron में डोरियाँ लगाएंगे। हम पीछे बांधने के लिए जैसे हमारी डोरियाँ होती है नॉर्मल Apron में, वैसे ही हम यहाँ पर लगाएंगे। तो हमें यहाँ टोटल चार डोरी लगानी है। तो हम दो यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ शोल्डर का हमारा जो चेस्ट का भाग ऊपर का भाग होता है वहाँ पर हम दो डोरियाँ लगाएंगे दोनों कॉर्नर पर, और दूसरी दो डोरियाँ हम लगाएंगे यहाँ आर्म होल के एंड पर, जहाँ हमारा आर्म होल ख़त्म होता है वहाँ पर हम डोरियाँ लगाएंगे। तो इस तरह से ये Apron की ड्राफ्टिंग है, बहुत ही सिंपल है, आसान तरीके से आप अपने घर पर बना सकते हैं। ये आप नोट कर लीजिए। इसके बाद मैं आपको एक पेपर कटिंग पर कट कर कर बताती हूँ कि आपको किस तरह से कपड़ा रखना है और किस तरह से आपको कटिंग करनी है। Apron कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो देखना है तो मैंने चैनल पर अपलोड किया हुआ है, आप यहाँ आई बटन में जाकर देख सकते हैं, आपको Apron की कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर मैं पेपर पर आपको कटिंग कर कर बताती हूँ कि आपको कपड़े पर किस तरह कपड़ा रखना है और किस तरह उसकी कटिंग करनी है। सबसे पहले हमारे कपड़े को इस तरह से हम यहाँ पर ये कपड़े को दो भाग में फोल्ड करेंगे। उसके बाद हमारा ये जो नाइन इंच का निशान है वो हम लगाएंगे। तो यहाँ हमने कपड़े को दो भाग में फोल्ड करा है। तो हमारा जो ये फर्स्ट शोल्डर या जो चेस्ट का निशान है वो हम साढ़े चार इंच पर लगाएंगे। ये हमारा डबल भाग कपड़ा है तो हम साढ़े चार इंच पर इस तरह से निशान लगा देंगे। ये हमने ऊपर के भाग का हमारा निशान लगा दिया। इसके बाद हम लगाएंगे आर्म होल का निशान। तो हम यहाँ नौ इंच का, जिस तरह से हमने मेज़रमेंट में यहाँ लगाया है, नौ इंच का आर्म होल का निशान लगाएंगे। इसके बाद हम जो हमारी Apron की चौड़ाई, हमें ये वाली चौड़ाई Apron की कितनी लेनी है वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। तो जैसे हमने यहाँ Apron की चौड़ाई हमारी ट्वेंटी सिक्स इंच रखी है, ये नॉर्मल चौड़ाई है। आप इस चौड़ाई का Apron बनाएंगे तो आपको हर साइज में परफेक्ट आएगा। देखिए इस तरह से हम इसकी चौड़ाई ले लेंगे और इस निशान को हम सीधा बॉटम तक मिला देंगे। ये चौड़ाई पर हमने निशान लगा लिया और यहाँ से आर्म होल से इस निशान को सीधा मिला दिया। इसके बाद हम यहाँ पर आर्म होल की गोलाई देंगे। इस तरह से हम आर्म होल की गोलाई दे देंगे। आर्म होल की गोलाई देने के बाद हमने जैसे निशान यहाँ लगाए हैं वैसे ही हमें इसे कट कर लेना है। बहुत ही आसान है, आप इसे घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। देखिए इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगता है।
इसे हम इसे कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमें यहाँ पर कटिंग कर लेनी है। अब हम अगर हम यहाँ इसे पॉकेट लगाना चाहें तो हम इसमें पॉकेट लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसे प्लेन ही रख लीजिए। अगर देखिए यदि हम इसमें पॉकेट लगाना चाहें तो यहाँ हम सेंटर में पॉकेट अटैच कर लेंगे। यदि आप यहाँ एक पॉकेट अटैच करना चाहें तो एक या दो पॉकेट अटैच करना चाहें तो यहाँ पर दो पॉकेट भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से देखिए, जिस तरह से मैंने यहाँ आपको बताया था कि पॉकेट की लंबाई जो है हमें आठ इंच रखनी है और चौड़ाई रखनी है पाँच इंच। तो मैं यहाँ पर इस पेपर पर आपको काट के बताती हूँ। मैंने यहाँ दो पॉकेट इस तरह से काट लिए हैं। अब हमें इसे अटैच करना है तो हम इस तरह से सेंटर में इनको अटैच कर देंगे। देखिए हमारे तीनों भाग से हम इसे अटैच करेंगे और जो ये ऊपर वाला भाग है इसे हम खुला रखेंगे। देखिए यहाँ पर हमने इसे अटैच कर लिया, जो ऊपर वाला भाग है उसे हम अटैच नहीं करेंगे। देखिए तीनों साइड इस तरह से हम जब सिलाई करेंगे तब भी हम यहाँ से इस तरह से इनको तीन साइड से अटैच कर देंगे। जो ऊपर वाला भाग हमारा रहेगा ये खुला हुआ भाग रहेगा। अब पॉकेट अटैच करने के बाद हमें इसमें डोरी अटैच करनी है। तो हम देखिए यहाँ मैंने इस तरह से यहाँ पर डोरी बना ली है। सबसे पहले हमारा जो ये शोल्डर का, चेस्ट का जो भाग है वहाँ पर हम दो डोरी अटैच करेंगे। इस तरह से हमें यहाँ पर दो डोरी यहाँ ऊपर की साइड अटैच करनी है। देखिए ये इस तरह से दो डोरी हम ऊपर की साइड अटैच करेंगे और दो डोरी यहाँ आर्म होल के एंड पर, देखिए दो डोरी जो है हम यहाँ आर्म होल के एंड पर हमें लगा देना है। इसी तरह हम कपड़े में भी डोरियों को अटैच करेंगे। देखिए यहाँ Apron हमारा कंप्लीट हो गया है। ऐसी ही कटिंग हम कपड़े पर भी हमारी सेम ऐसे ही मेज़रमेंट लगाकर और इसी तरह हम कपड़े की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.